कि इसको आए तो आओ इस को सुखते हैं इस डोमेनो फॉंक्शन एक्स तो आपको लोग एक्स की रिए रहेके और फिर आपको जो है थिर्टि सिक्स वोड ऑफ एल्पा प्लेस बीटा इसकी लोग को फाइंड करने को तो सोलोशन में हम अच्छे से समझते हैं हमारे पास तीन स्टेप हैं फिर्ष्ट आपको देखे लोग 4 एक्स स्केर प्लस 11 x plus 6 पहले इसको देख लिते हैं लोग 4 x स्कैर प्लस 11 x plus 6 इसका बेस अपन बेरे रखा e और आप जाने हैं जब मैं log x की ग्राफ के बारे बात करता हूँ तो log x का ग्राफ to the base e इस तरह से आता है यह x, यह x- y, यह y- 0 और यह value बान नहीं तो आप समझ सकते हो कि जो भी वेलू है लोग के अंदर की वेलू हमेशा क्या रहने निचे पोजिटर रहने चे इस इट मेंज 4x² प्लस 11x प्लस 6 जो है वो 0 से बड़ा होना चाहिए इस तरह से जो है आप x की वेलू को find करो जब हम इसके factor बनाते हैं तो आ जाता है 4x² प्लस 3x ± 6 100 गलीटर देन जीरू 4x common x plus 2 3 common x plus 2 ३। गलीटर देन जीरू और ये x अब मैं अगर इसमें मैनस तरह रखता हूं तो यह जएगगी ज्सक्राइब हो जागी इस के बाद मेन depth हो मैंनें इस प्रसी इस तरह से आपके बास आजाता है बूस क्या आजाता देखिंग मैनस 119 अच्छ ज्छु मैनश 3 stoband यह आपकी x की interval साधाती है जो लोग 4x square plus 11x plus 3 to the base e को क्या गरी सेटिस्टेट करें इसमें हमारे पास क्या आती हो को देखें, second step हमारे पास है sin inverse 4x plus 3 तो sin inverse 4x plus 3 आपको अच्छे से पता होना चाहिए कि 4x plus 3 की value जो है 1 से minus 1 के बीच में आ जानी चाहिए ठेक है, तो यहाँ पर देखें, यह हम इसको 4x करने के लिए दोनों दरफ में minus 3 कर देता हूँ तो 4x हो जाएगा और यह 1 minus 3 हो जाएगा, तो minus 4, 4x और यह जाएगा minus का 2 अब 4 से divide कर देते हैं, तो minus 1 x minus का 2 by 4 minus 1 इधर x हो जाएगा और minus का 1 by 2 हो जाएगा इध्मेंस, minus 1 से तो बड़ी है, और minus का 1 by 2 से क्या है, value छोटी है तो किस तरह से second sin inverse 4 x plus 3 के लिए, जो है, x की जो value आजाती है, वो आजाती है, minus 1 से बड़ी, और minus 1 by 2 से छोटी, और इसके बड़ी, अब हमार पस third value है, post inverse 10 x plus 6 upon 3, तो इसके लिए भी आप जानते हो, 10 x plus 6 upon 3 की जो value है, वो 1 से minus 1 के पीच में आते हैं, 3 का multiply करते है, minus 3, 10 x plus 6, less than equal to 3, अभी ये minus का 3 minus 6 आजेगा, 10 x 3 minus 6 आजेगा, minus 9, 10 x minus 3, अब 10 से ट्वाइट की जो आएटे हैं, minus 9 upon 10, x minus 3 upon 10, आजे तो इस तरह से x का interval हमारे सामदी क्या आता है, इसके लिए हमारे पास x का interval क्या आता है, इसके लिए भी हमारे पास x का interval क्या एक्स बिलूंग्स का 9 अपॉन 10 2 माइनस का 3 अपॉन10 अब आपके बस 3 वैल्ल आई एक तो 1st वैल्ल वी आई 2nd interval आपके बस याता है और 3rd interval आपके बस याता है इन 3 interval से आप आसानी से जो है अलफा और बीटा के वैल्ल का सकते हैं हम वो इंटरवल निकाल लेंगे जो इनकी लोगों क्या करेगा सचिस्फाइल करेगा तो आउस समझते इसको कैसे हम एजी वेल में निकालते हैं देखो इसका एक आसान मेठ़ड मैं आपको बताता हूँ सबसे पेले देखो आपके पास एक तो वेलू है माइनिस इसमें देखो सबसे छोटी वेलू जो हो ले लेते हैं इस नंबर लेते हैं इस नंबर लें पर सबसे छोटे वेलू माइनिस टू है तो माइनिस टू को इधर ले लिया इसके बाद यह है माइनिस का 0.5 है यह माइनस का 0.90 है यह माइनस का 0.30 है तो इस तरह से इस तरह से अपन देखें तो सबसे पहले आता है माइनस को इसके बाद आता है माइनस का 1 माइनस का 1 के बाद आता है माइनस का 0.9 इसको हम माइनस का 9 अपन 10 लेते हैं ठीक है हमारे पास यह वेलू हो गई यह वेलू हो ग को माइनस का 3 by 4 लिख लेते हैं अब ये वेलू भी आगी इसके बाद आता है आपके बास माइनस का 1 by 2 माइनस का 1 by 2 और फिर आता है माइनस का 0.3 इस तरह से हमने जो है रख लिया है अब देखते हैं कि कौन-कौन से इंटरवल इनको सटिस्पेड करते हैं देखो हम फिर्स्ट इंटरवल के बात करते हैं फिर्स्ट इंटरवल के अगर हम बात करते हैं तो यह माइनस इंफानेट से माइनस इंफानेट से माइनस टू है यह म लोग वास इस तरह स्यादेगा और इधर जो है 3 by 4 माइनस का 3 by 4 यह वेलू जो है first interval को satisfied करती है first interval को minus infinity से minus 2 minus 3 by 4 से minus infinity तक value satisfied करती है अगले value minus 1 से minus 1 by 2 है यहां से लेकर यहां से लेकर यहां से लेकर यहां तक इवेलू second interval को satisfied करती है ठीक है ओके अब इसको भी हम इस तरह से लिख सकते हैं इवेलू जो है आपके पास आजेगी minus 3 by 4 से minus infinite आगे तक आजेगी इधर वेलू अगर हम देखे तो minus 2 से minus infinite तक आजेगी यह second interval आपका आजेगा minus 1 से minus 1 by 2 और third interval आपका आजेगा minus का minus का 9 by 10 से minus का 3 by 10 है यहां तक ओके यह बिल्वा आपके सामने आजाते हैं तो आप देखे देखे सटिस्फाइड कुन सी वेलू करते हैं ऐसा interval जो इन सभी को सटिस्फाइड कर रहा है तो आप देखे रहे हो कि यह जो वेलू है यह minus का 2 by 4 अगर मैं इधर से लेन कीशता हूं तो फर्स्ट इंट्रवल भी सटिस्फाइड हो रहा है इस तरह से जो है वह है इंट्रवल जो सभी को सटिस्फाइड करता है आपका केतना है मैंनस 3 by 4 से मैंनस का 1 by 2 तो एक्स की जो वेलू आती है मैंनस का 3 by 4 से मैंनस का 1 by 2 ओके यह जो इंट्रवल है यह तीनो टरम्स के डॉमेंन को सटिस्फाइड करता है ठीक है अब देख़ूं यहाँ पर जो है मैंनस का 3 by 4 आपका ओपन इंट्रवल है तो यहाँ पर तो आपका ओपन इंट्रवल ही आएगा यहाँ पर ख्रूज नहीं आएगा और मैनस 1 by 2 इंक्लोड है तो यहाँ पर आपका विटा की व decid ETF एक हैंड को अपको व्यूकिसकी फाइंड कर लिख एटस्का तो माइनस का 3 पाइंब बाई 4 म माइनस का वन बाई 2 वी पॉजिटीव वे लूँ और इसको상 उख एक हैmm कर लीए इसके विलुग आप असाले से निकाल सकते हो जब हम इसको फॉर्व करते हैं मैनस आजाएगा बहर एल्सीमा जाएगा पॉर एधर तवा जाएगा थी और इधर जाएगा तो यहां पर वेल्यू पोजिटिव ले लेते हैं तो वेल्यू आप बसे जाएगा थे तो मेरे के दूम यह question आपको अच्छे से संब्माया हुगा next video में जो है हम जी मैंस के आएवे और सांदर question पर बात करेंगे तो सभी श्रॉन्स को दावेस्ट अगर आपको यह question अच्छे से संब्माया है तो आप चैनल को सब्सक्राइब ले मिलते है नेक्स्ट वीडियो में सभी श्रॉन्स को दावेस्ट थैंक्ट विए